आज के गेमिंग न्यूज के एपिसोड में आपको new GTA game Spiderman 2, Delta Force Hawk Ops, Hitman Mobile, Mumbai Gullies, City Skylines 2, Iron Man and और भी बहुत सारी गेमिंग से रिलेटेड इंटरेस्टिंग न्यूज जानने को मिलेगी। सो वीडियो को अंत तक जरूर देखना वरना बहुत कुछ आप मिस कर जाओगे। आगे बढ़ने से पहले आपको फ्री में Battlepass या फिर रॉयल पास जीतने की एक निंजा टेक्निक बताता हूँ, जिसमें आप पैसे अर्न कर सकते हो, वो भी बस बीजीएमआई में टीडीएम जैसा गेम खेलकर। मैं बात कर रहा हूँ BTX battle extreme shooting game की, जो एक एनिमे शूटिंग गेम है और यहाँ बस एनिमीज को किल करने पर आपको BTX मिलेंगे। ऐसे ही आप डेली 50 BTX कमा सकते हो, वो भी बस क्लासिक मोड में गेम खेल के एंड बिना एक पैसा इन्वेस्ट किए। और इस पैसे को आप इजिली पेटीएम या फिर यूपीआई में विड्रॉ भी कर पाओगे। मैंने इस गेम से काफी पैसे कमाए हैं एंड आप भी जाकर डाउनलोड करो BTX बैटल एक्सट्रीम को और कमाओ फ्री में डायमंड्स एंड यूसीज। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन एंड पिन कमेंट में मिल जाएगा। Spiderman 2 लॉन्च हो चुका है एंड भाई बहुत जबरदस्त गेम है। अभी तक तो मैं बस दो घंटे खेल पाया, लेकिन भाई शुरू से ही गेम बहुत बढ़िया लग रहा है। इसको लेकर डाउट्स थे कि यार गेम प्ले मैकेनिक्स में ज्यादा चेंजेस नहीं होंगे, बट भाई बिल्कुल नया फील होता है। खैर कंप्लीट रिव्यू के लिए वेट करो थोड़ा, इस वीक में आ जाना चाहिए एंड और भी खूब सारा कंटेंट आएगा। बाकी मैं गया था दिल्ली के साकेत में सेलेक्ट सिटी वॉक एंड वहां पे Spiderman 2 की एक थ्री डी ओ एच डिस्प्ले भी लगाई गई है जो बहुत कूल लगती है। सो अगर आप चाहो तो जा सकते हो एंड वहां से डायरेक्टली बाय भी कर सकते हो गेम को एंड मजे ले सकते हो, because Sony India ने पहली बार थ्री डी एडवर्टाइजिंग करी है अपने किसी गेम की इन इंडिया। बाकी इंसोम्निएक ने कहा है कि अगर फैंस चाहें तो वो एक स्पिन ऑफ गेम भी बना सकते हैं जहां वन अप बन के खेल पाओगे। सो वो भी काफी क्रेजी रहेगा। Let's see ऐसा होता है या फिर नहीं। वेल बेस्ट गेम ऑफ 2023 के तो बहुत उम्मीदवार है, लेकिन वर्स्ट गेम का शायद यही एक है। इसका नाम है Skull Island Rise of Kong, जो कि अक्टूबर 17 को रिलीज हुआ। एंड हाँ, ये कॉन्ग का गेम है जो कि based on the movie Skull Island. But game को बहुत रोस्ट किया जा रहा है ऑनलाइन। इसका एक कटसीन देख सकते हो जो कि लग रहा है किसी पंद्रह साल पुराने गेम का हो एंड जो गेम प्ले है वो भी बहुत ज्यादा बेकार लग रहा है। सो फोर्टी डॉलर में तो इसे कंप्लीट स्कैम बताया जा रहा है। एंड डिफेंस में इसके डेव्स ने कहा है कि उन्हें बस एक साल दिया गया था गेम बनाने को, बट यार रीजन जो भी हो, फाइनल प्रोडक्ट बेकार है एंड इवन 2023 का वर्स्ट गेम भी है। Then टीमी स्टूडियोज ने अनाउंस कर दिया डेल्टा फोर्स हॉक ऑप्स का प्ले टेस्टिंग रोड मैप, मतलब कि गेम कैसे कैसे अवेलेबल कराया जाएगा for play testing. So October 2023 में पहले ये चाइना के लिए अवेलेबल था जहां पे इसकी टेस्टिंग हुई है। Then Q one twenty twenty four में ऑफलाइन क्लोज टेस्ट होंगे जिनके लिए डेवलपर्स दुनिया घूमने वाले हैं। और 2024 के फर्स्ट हाफ में ऑफिशियल अल्फा टेस्ट होगा जहां प्लेयर्स इसे ट्राई कर पाएंगे। जिन लोगों ने प्री रजिस्टर किया होगा उनको प्रायोरिटी मिलेगी, जो कि अब उनकी वेबसाइट पर चालू हो गए हैं। बाकी जिनको नहीं पता तो ये game PC, mobile and console सबके लिए आ रहा है। Then riot games ने एक नया एजेंट इंट्रोड्यूस किया है फॉर Valorant, जिसका नाम है ईसो। एक चाइनीज मर्सनरी है जिसपे चार मेन एबिलिटीज होंगी। लाइक जितने भी एनिमीज इसने मारे होंगे ना, उससे ऑप्स बन के आएंगी जो कि एजेंट की शील्ड बनेंगी। फिर आप वॉल्स के थ्रू भी अटैक कर पाओगे और उसके अलावा एक एनर्जी वॉल भी समन कर पाओगे जो कि बुलेट्स को ब्लॉक कर सकती है। एंड लास्ट एबिलिटी यह है कि आप ओपोनेंट्स पे एनर्जी फेंक सकते हो ताकि वो एक डुअल कर सके एंड जिसमें जो जीतेगा वही रहेगा मैच में। ये आएगा विद एपिसोड सेवन एक्ट थ्री जो कि अक्टूबर थर्टी वन को लॉन्च होगा एंड साथ ही नया Battlepass भी आएगा। आप लोग बताओ कि कैसा लग रहा है ये नया एजेंट।
मैंने आपको बताया था कि critically acclaimed Hitman Blood Money को रिमास्टर करके मोबाइल पे लॉन्च किया जा रहा है। सो इसमें नए game play features and improvements announce करी गई हैं, जैसे कि इंस्टिंक्ट मोड आएगा जिससे टारगेट्स, गार्ड्स, लैडर्स सब हाईलाइट हो जाएंगे और अगर आपको ये पसंद नहीं है तो आप इसे डिसेबल भी कर पाओगे। Then एक मिनी मैप भी आया है along with on screen buttons. इसके डेवलपर फेरल इंटरैक्टिव ने कहा है कि गेम ऑटम में आ जाएगा for mobile and in winter for Switch और बाकी गेम की और डिटेल्स जो है वो आने वाले कुछ हफ्तों में अनाउंस करी जाएंगी। Then बात करते हैं उन गेम्स की जिन्हें आप क्लेम कर सकते हो। तो इस वीक एपिक गेम स्टोर पे मिल रहा है Eternal Threads and the Evil Within और नेक्स्ट वीक मिलेगा Tandem a Tale of Shadows and the Evil Within 2। So भाई दोनों इविल विदिन गेम्स फ्री में मिल रहे हैं, लूट लो। उसके अलावा एक्सबॉक्स गेम पास में नए गेम्स आ रहे हैं जो कि हैं Dead Space, Like a Dragon Ishin and F1 Manager 2023। बाकी फुल लिस्ट आप देख ही सकते हो स्क्रीन पे। उसके अलावा कुछ गेम्स छोड़ के भी जा रहे हैं अक्टूबर 31 को, जिनकी लिस्ट आप देख ही सकते हो। फिर आईजीएन इंडिया से एक रिसेंट इंटरव्यू में निखिल मालंकर ने रिवील किया कि जब Mumbai Gullies रिलीज होगा तो उससे पहले एक फ्री वर्जन भी रिलीज किया जाएगा, जिसे आप एक ट्रायल भी कह सकते हो। उसमें गेमर्स गेम को ट्राई कर सकते हैं, फीडबैक दे सकते हैं, डिसाइड कर सकते हैं कि उन्हें मेन गेम खरीदना है या फिर नहीं। और ये ट्रायल वर्जन के इवेंट्स कनेक्टेड होंगे with the main Mumbai Gullies game. Then बात करते हैं Cities Skylines 2 की, जो कि पीसी के लिए अक्टूबर 24 को लॉन्च हो रहा है। तो इसके डेवलपर ने कहा है कि गेम की परफॉर्मेंस इतनी अच्छी नहीं है, स्टिल वो इसे लॉन्च करेंगे टाइम पे। बेसिकली इसकी सिस्टम रिक्वायरमेंट्स काफी हाई है एंड इसलिए डेवलपर और पब्लिशर ने कहा है कि ये नेक्स्ट जेन टाइटल है तो इसलिए ज्यादा डिमांड भी करता है। उन्होंने कोशिश करी है रिक्वायरमेंट्स कम रखने की, बट ऐसा वो नहीं कर पाए एंड वो पीसी के लिए गेम डिले नहीं कर रहे हैं क्योंकि वो इसको लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट की तरह देख रहे हैं। सो बहुत से अपडेट्स आएंगे फ्यूचर में भी। सो अगर आप इसको खेलने वाले हो then आपको परफॉर्मेंस इश्यूज आ सकते हैं depending on your specs and ऐसा डेवलपर ने सामने से ही क्लियरली कह दिया है। इन्हीं टेक्निकल प्रॉब्लम्स की वजह से गेम को लो रेटिंग भी दी जा रही है, like six out of ten and even two out of five. फिर आपको याद होगा कि कुछ रिपोर्ट्स आ रही थी जिनके अकॉर्डिंग ईए एक आयरन मैन का गेम बना रहा है। सो ईए के मोटिव ने कंफर्म कर दिया है कि they are working on an Iron Man game जो कि अनरियल इंजन 5 में बन रहा है। डेड स्पेस रीमेक के बाद उनका नेक्स्ट प्रोजेक्ट यही होगा, बट इसमें टाइम बहुत लगने वाला है। उन्होंने क्लियरली कहा है कि this game is still years away. उन्होंने कम्युनिटी काउंसिल भी बना दी है जो कि एक ग्रुप है आयरन मैन फैंस का एंड वो उनसे फीडबैक लेते रहेंगे in the whole development process. ये एक single player action adventure game होगा एंड इसके बाद दो मार्वल गेम्स और आएंगे। तो मैं काफी एक्साइटेड हूँ यार, स्टार वॉर्स जेडाई के बाद लग रहा है कि ये सिंगल प्लेयर गेम से फोकस करने लगा है एंड होपफुली ये गेम भी अच्छा रहेगा। अब Netflix गेमिंग को लेकर काफी सीरियस है एंड एग्रेसिवली उसमें एक्सपैंड करना चाहता है। ऐसे में एक वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग वो टेक टू इंटरैक्टिव से बात कर रहे हैं to bring a new GTA game on to its platform. But नहीं, ये GTA 6 नहीं होगा, बल्कि एक नया स्पिन ऑफ गेम हो सकता है। Netflix को मतलब नहीं कि कैसा गेम है, उन्हें बस एक GTA गेम चाहिए। तो क्या पता लिबर्टी सिटी स्टोरीज या फिर चाइना टाउन वॉर्स जैसा कोई नया स्पिन ऑफ GTA गेम बना दे वो Netflix के लिए। और वैसे भी Netflix के गेम सभी मोबाइल पे ही चलते हैं, तो कोई बहुत ज्यादा हैवी गेम नहीं आने वाला। लेकिन हाँ, Netflix और भी ज्यादा एक्सपैंड करना चाहता है in triple A gaming and TV और पीसी पर भी स्ट्रीम हो जाने वाले गेम्स भी चाहता है अपने प्लेटफॉर्म पे। सो देखते हैं कि ये नया GTA गेम क्या होगा एंड कब आता है। फिर एक्सबॉक्स एक्टिविजन के फ्यूचर की थोड़ी सी बात कर लेते हैं। सो बहुत लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये डील के होते ही एक्टिविजन एंड ब्लिजर्ड के गेम्स आ जाएंगे गेम पास पे, बट अभी तक तो ऐसा नहीं हुआ है। तो फिल स्पेंसर ने एक पॉडकास्ट में कहा है कि गेम्स आएंगे बट थोड़ा टाइम लगेगा, क्योंकि इसका केस इतना लंबा चला कि अनसर्टेनिटी बहुत बढ़ गई थी। सो ना टाइम ही नहीं मिला इस पे काम करने का। बट अब क्योंकि डील हो गई है सो वो काम पे लगेंगे एंड 2024 से पहले तो गेम्स नहीं आ पाएंगे। इनमें Diablo 4 and COD Modern Warfare 3 भी शामिल होंगे। मतलब सोचो यार अगले साल से कितना बड़ा चेंज आएगा। हमें 5000 की सीओडी खरीदने की जगह साढ़े तीन सौ रुपए में गेम पास की सब्सक्रिप्शन लेनी है और मजे करने हैं। इवन एक साल की सब्सक्रिप्शन की कॉस्ट भी एक सीओडी के गेम से कम होने वाली है। बाकी उन्होंने ये भी कहा है कि वो चाहते हैं पुराने एक्टिविजन गेम्स को रिवाइव किया जाए, बट ये तभी होगा अगर डेवलपमेंट टीम सही में पैशनेट है उनको लेकर, क्योंकि वो तो चाहते हैं एक नया हेक्सन गेम बने एंड और भी काफी गेम्स बने, बट अगर टीम ही नहीं चाहेगी तो रिजल्ट बेकार निकलेगा। बाकी स्टारफील्ड की बात करें तो वो सितंबर का बेस्ट सेलिंग गेम था in US, even though Game Pass पे फ्री में अवेलेबल था। फिर यूबिसॉफ्ट ने Assassin's Creed Nexus का नया गेम प्ले रिलीज किया है जो एक वीआर गेम होने वाला है फॉर मेटा क्वेस्ट। हम इसमें तीन डिफरेंट असैसिन्स को कंट्रोल कर पाएंगे across three different time periods, जो कि है एजियो, कॉनर और कैसेंड्रा। एंड फर्स्ट पर्सन में हिडन ब्लेड से स्टेल्थ किलिंग कर पाएंगे, ओपन वर्ल्ड एक्सप्लोर करेंगे एंड पार करके मजे लेंगे। स्टेल्थ इसका मेन कंपोनेंट होने वाला है जहां आप लोगों के बीच में छिप रहे होंगे, कार्ड्स को डिस्ट्रैक्ट कर रहे होंगे एंड थ्रोएबल्स का यूज कर रहे होंगे। ये गेम सिक्सटीन नवंबर को रिलीज होने वाला है और एक फुल लेंथ गेम होगा। फिर चलते हैं फाइव वन न्यूज की तरफ, तो एलन वेक 2 की पीसी रिक्वायरमेंट सामने आ गई है एंड भाई ये बहुत आई है। I mean minimum he RTX 2060 demand हो रहा है with i5 7600K। Low end PC gamer बेचारे क्या करें। Then lies of P काफी अच्छा रिसीव हुआ है एंड इवन इसकी 1 मिलियन सेल्स भी कंप्लीट हो गई है। उसके बाद बैटलफील्ड 2042 का एक फ्री वीकेंड हुआ जहां उसका player count all time high पहुंच गया ऑफ मोर देन 1 लाख। तो जिस गेम को लोग डेड समझ रहे थे वो सॉर्ट ऑफ रिवाइव भी होता हुआ दिख रहा है because ये ने इंप्रूवमेंट्स काफी करे हैं। Then Roblox launch हुआ है प्लेस्टेशन के लिए एंड सरप्राइजिंगली वो काफी अच्छा चल रहा है, only behind COD Modern Warfare 2 and Fortnite. Well next Nintendo console का लोग बहुत इंतजार कर रहे हैं एंड उसके लीक्स भी आते रहते हैं। ऐसे में उसके बॉस ने कहा है कि वो ज्यादा तो रिवील नहीं कर सकते, बट जो निंटेंडो के अकाउंट्स बने हैं उससे प्लेयर्स का transition from old to new consoles काफी इजी हो जाएगा। सो यार बस यही था आज के गेमिंग न्यूज के एपिसोड में। अगर आपको माइनक्राफ्ट 1.21 अपडेट के बारे में जानना है तो उसके लिए लेफ्ट वीडियो देखो एंड अगर आपको असैसिन्स क्रीड का राइज एंड फॉल जानना है उसके लिए राइट वीडियो देखो। ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।